हाई असलाम अलेकुम कुछ आमजी सब अगे जामें आप सब कस्वा करते हूं उम्हीद करते हूं कि आप सब ठीक होंगे और आप सब की दौाओं के और इसे रंद्रा हम सब एकदम ठीक हैं और आज व्लॉग नहीं है आज चोटा सा वीडियो बना के आपको बताने वाली हो य अपने हिजाब कब से लिना शुरू किया लेको हर एक इंसान का एक लाइफ में ऐसा टाइम आता है जब वह सोच है उसे वह करना है और इसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है तो वह रीजन आप सब जानना चाहते थे और वह रीजन मैं आप सब को आज बताने वाली आज चाहूँगी कि please judge मत करिएगा मुझे ऐस साथा जादा कैमरे से बात करना भी नहीं आता है तो किसे करना हैEEEE और कभी भी यह नहीं सोचना कि मैं हिजाब डालती हूँ या मैं ऐसी हो तो मैं बहुत ही प्यारी हूँ जो लोग नहीं डालते दो खराब यह आपको नहीं पता कि अल्ला किस से खुशे क्या पता जो फुद को पूरा कवर रखता वो कौन से गल्पी कुना कर देता और जो इस तो इसमें इसलिए और हमारे इसलाम भी आपकी बॉड़ी जितना हो साथ कि देखे को इंसान परफेक्ट नहीं होता हम भी इतने परफेक्ट्स नहीं लेकिन कि मैं आपको सिभ अपनी बात बताने वाली हूँ इसलिए मैं कर रही हूँ बहुत बार मुझसे भी ऐसी चीज़ से गलतियां हो जाती है जो नहीं होनी चाहिए लेकिन हर एक इंसान सीखता है तो मैंने कफ से शुरू किया अब मैं आपको बताती हो हिजाब डालना स्टार्ट किया था आज से दो साल पहले जब कोविड आया था पहली बार जो लोग मुझे पहले से फॉलो करते हैं वो जानते हैं मैं हमेशा रमजान में अपने हैट को कवर करती थी और रमजान भर करती थी हमेशा पूरा प्रॉपर और जब जैसे चान दिखता था इद आने रगती तो मैं हमेशा हिजाब हटा के बिल्कुल बालवाल खोल के मार्केट शॉपिंग पर जाती थी उस वक्त एक बार दिल में ऐसा होता था कि पूरे रमजान भर क्यों किया है और फिर अब क्यों हटा रही हूं लेकिन होता ना तब तक आपको समझ में नहीं आती है अच्छा मे में जुआ पढ़की से रह vaar के लोगे तो में और मार्केट में आंटी आनुटी कहने लगेते आंटी कोई बुली बात सब इतनी समझ नहीं ती अभी अब सब नहीं पड़ता है जैसे भी ठीक है लेकिन उस व्लें उस वर सभी है उस वर्धिंग पर फिर से हटा दिया cubra नहीं कहेंगे इतना ज़दा डर मेरे अंदर बैट कि बहुत से लोगों को हुआ होगा कि अब क्या होगा अब तो पूरे दुनिया कॉतम हो जाएगी अब तो मर जाएगी कभी भी मर सकते हैं से वीडियो आते थे नहीं हो तो तब जब आपको सब कुछ ऐसा लगता है कि आप नहीं बचोगे तब आपको सिर्फ अल्ला दिखाई देता है तो उस ताइम पे एक दो महीने का पीरिड ऐसा आया था कि मैंने सब को छोड़ दिया था नहीं मैंने को इंसाग्राम के कोलाबरेशन वसे तो वैसे भी नहीं आ रहे थे लेकिन और भी कुछ अच्छा नहीं लग तरना तयार होना ना कुछ करना बस इबादत करते ना सर पे डुपटा रखना ऐसे मैंने शुरू कि अल्ला से दुआ करी कैसे कैसे वह फेज निकला घर पे किसी को इतना तुदा अफेक्ट नहीं हुआ तो जब चीज़े नॉर्मल होने लगी तो फिर मैंने उस दिन से सोच तो और उस वक्त पर रमजान भी आगे कोई डाया फिर रमजान चले रमजान में वैसे भी सर कवर करते हैं तो जब इदा फिर मैंने सोचा कि नहीं अल्ला को आप अपने मुसीवत के वक्त में बहुत जादा हर चीज़ अल्ला से प्रॉमिस करते हो जब अच्छे दिन आते ह जब मैंने अल्ला से दुआ किये सब पूरिया सही रहा है तो अब हमेश्या मैं अपना हैट को कवर रखोंगी अच्छा जब यह डिसीजन लेना बहुत सदा मुश्किल नहीं था क्योंकि करती रहती थी लेकिन हां एक बार जरूर सोचना पड़ता है क्योंकि आपको फिर उ पूरी कोशिश करती हो कि मैं हिजाब को जो मतलब है उसको पूरा करने कोशिश करूं मैं जादा ऐसे टाइट कपड़े या वेस्टन वाले के साथ हिजाब ना डालू आपने मुझे देखा भी होगा तो यह फैसला लेना बस थोड़ा से मुश्किल इसलिए मुश्किल नही थोड़ा थोड़ा स्टार्ट कर रहें शायद आगे भी कर पाएं लेकिन मेरा यह था कि जब मैं डालू तो हमेशा डालू अपने करो अपने आसपास बहुत सरे लोग को देखती हूं जब अच्छे कपड़े नहीं पहने होते तो अब आया पहन लेते हैं और जब अच्छे सवाल साथ होता है कि क्या घर वालों ने फोर्स किया बिल्कुल नहीं कि आप देखते हो रिजा को सारा को भावी को बाकी लोगों को कोई भी पापा की तरफ से किसी नहीं मतलब कोई क्यों कहेगा यह अपना फेद होता है तो अम्मी इस तरह बिल्कुल नहीं कि नहीं तुम और किसी के कहने से करना भी नहीं चाहिए किसी के कहने से करोगे तो इसे कुछ औज़गा किसी का एक वेशन लें तो ganze 60 कोई प्राब्लम में ऊव्मिद्र काउया कि कौइड बिल्कुल भी कुछ काम में कुछ दखल आए तो यहां शायद कभी कभी Instagram पे ऐसा होता है कि कुछ brands देखते हैं कि अचा सवह से कराते हैं तो बहुत दो फायदा होता है तो वो करा तो लेते हैं लेकिन जो पोटो में पोस्ट कर रही होती है उसको पोस्ट नहीं करते हूं कि उनका पेज़ खराब हो जाएगा वहां पर लोग तोड़ा सा जो मॉडर टाइप फोटोज होती है जो प्रॉपर जुल्री दिख रही होती है उनकी फोटो रिशेर करते मेरी नहीं करी एक दो बार कभी-कभी बुरा लगा लेकिन बने यह सचा के नहीं हिजाब के वज़े से नहीं होगा शायद मेरी फोटो इतनी up to the mark नहीं हो इसके लिए उडिशन के लिए कौल आया था तो मैं यह चीज नहीं करना चाहती क्योंकि मुझे पता है कि मैं हिजाब पेंथी हुआ है जो लोग करते हैं अब भी मैं कह रही हूं मैं जज नहीं करती यह मेरा माना है कि हिजाब ने आपको मुझे कोई फैशन आइकन नी बना उसके लिए क्या हो सकता है वो लोग मुझे नहीं बोलते लेकिन आपको यह कैसे फैशन शो में यह उस तरह की चीज में जाते हो तो वह आज की जमाने की लड़की चाहते हैं और वह देखना चाहते हैं कि आप हिजाब पहन के किस तरह फैशन कर सकते हो अच्छा हिजाब प मुझे लगा अगर मैं करूंगी तो ऐसा नहीं हो कि मुझे देखके अगर बाकी लोगों ने भी करना शुरू कर दिया या एक ने भी कर दिया तो अजब जो दस लोग भी करेंगे तो उनको गुनानी पड़ेगा मुझे गुना पड़ेगा तो मुझे वह जगा ही नहीं जा कभी ऐसे कमेंसे बुरा लगता है तो कभी कभी बुरा लगता है लोग कोहें गया थेफ Awakज तब जड़े हो तब द फिर ध्योग उच्यज अब फो परॉड़ सूट आएगा तो बाल खोलेंगे मुझे बहुत बार ऐसी opportunity आई लेकिन मुझे ऐसा नहीं करना है कोई चीज काम आता है नहीं आता है कोई बात नहीं कहीं आगे नहीं जाना है ऐसी ही रहना है कि हर चीज जो भी करो आप अल्ला के लिए करो लोगों को दिखा के मत करो कि दिखा के करो कि तो थोड़ दिन बाद छोड़ दोगे और छोड़ो मत जो कर रहे हो उस पर कायम रहो आपको इतना वजाना चाहती थी कि इंडिया में रहे के अभी तक मुझे कभी भी कोई का जा रहा है क्या प्रॉब्लम है उसकी बॉड़ियों से जो पहना है वो पहन सकता है तो बस यह उमीद है कि अगर इस तरह कहीं पर हो रहा है तो बहुत गलत है और वो नहीं होना चाहिए हर एक की अपनी चॉइस है आज मैं व्लोग ने बना रही आज मैं सब को बता रही क्क ही की अखी ति मैं हिजाब डालना क्यों सुरू किया रिकिया कःबत कि अच्छा लगता है में हिजाब डालती हो मुझे मैं बताने सकते ही कि इतनी दिल से कुछी हो और क़ं अरुमी सब डालती होथ तो मैंने बोलती गएती बैटर रुपक व्लेके ॉपाट लेके जा बर्हांको और अच्छा लगाई तो सल्कूझका हुआ हम अच्रस सब्षमार कि करना है और इंसान नहीं डालता उसे क devotion नहीं करना है सब इंसान है सब सीख जाएंगे वक्त आने पर आल्ला है